Hello and namaskar everyone, my name is Khushboo Goyal and welcome to my channel Takeover Study. आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं health and physical education की यूनिट नंबर वन, जिसका नेम है health education. सिर्फ health education के बारे में ही नहीं, इसमें हम ह्यूमन बॉडी, ह्यूमन बॉडी में डिफरेंट डिफरेंट लगभग लगभग नौ से दस जो है हमारे सिस्टम्स जो होते हैं, जैसे रेस्पिरेटरी, सर्कुलेटरी और बाकी सारे, उन सब के बारे में पढ़ेंगे। साथ में पढ़ेंगे health issues of adolescents. Adolescents के बीच में जो हेल्थ इश्यूज़ उन्हें देखने को, फेस करने को मिलते हैं, वो कैसे होते हैं, क्यों होते हैं, क्या ऐसे उसको ओवरकम करेंगे, ये सारी चीज़ें जानेंगे। साथ में फूड एंड न्यूट्रिशन वाला चैप्टर पढ़ेंगे और माल न्यूट्रिशन पढ़ेंगे। तो मीन्स बेसिकली यूनिट वन में सभी कुछ हम health education से रिलेटेड और काफ़ी सारी चीज़ें पढ़ने वाले हैं। अच्छा, एक चीज़ और, ये वीडियो आपके लिए बहुत अच्छी वीडियो है, शॉर्ट में सब हो जाएगा। अगर अभी तक आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है ना health education में, सिर्फ आप मेरी पांचों यूनिट की वीडियो देख के आप health education का पेपर क्लियर कर सकते हैं। मैं ये इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि ये इतना आसान सब्जेक्ट है, अगर आप इसको सुन भी लेते हैं ना तो मोस्टली पॉइंट्स रिपीट होते हैं और उन्हीं पॉइंट्स को आपको लिखना होता है। तो वीडियो को अगर आप स्किप करे बिना पूरी देखेंगे तो पक्का पक्का बिना ही सारी वीडियो देखनी है पांचों की पांचों, तो आपका पूरा पेपर बिना ही बुक से पढ़े ही क्लियर हो सकता है। तो अब हम वीडियो को शुरू करते हैं। और अगर एक चीज़ और रह गई, अगर आपने टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है तो फटाफट ज्वाइन कर लो, वहाँ पे सारी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको वहीं से मिलती है। कब न्यू इन्फॉर्मेशन आ रही है नई वीडियो के बारे में, या न्यू जो भी प्रीवियस ईयर है या न्यू नोट्स वगैरह है वहीं पे मिलती हैं। तो जाओ फटाफट, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो आप पढ़ते हैं। तो सबसे पहले शुरू करते हैं health education के मीनिंग से। देखो, health education मतलब एजुकेशन फॉर हेल्थ। अब एजुकेशन फॉर हेल्थ का मतलब क्या होता है? Education for keeping and maintaining good health and avoiding harmful agents may be understood as health education. मतलब ऐसी एजुकेशन जिससे हम अपनी बॉडी को मेंटेन करते हैं, ठीक रखते हैं और हार्मफुल एजेंट्स को अपनी बॉडी से दूर करने की कोशिश करते हैं, वो होता है health education. मतलब कि हम ऐसी एजुकेशन ले रहे हैं जिसमें हम अपनी हेल्थ का पूरा पूरा ध्यान रखते हैं। ठीक है, अगर हम health education की बात करें, health education हम क्यों ही पढ़ते हैं या क्यों बच्चों को पढ़ाते हैं, तो बेसिकली हमारी हेल्थ की इम्प्रूवमेंट के लिए और साथ में हमारे हेल्थ रिलेटेड इश्यूज से निपटने के लिए या उनको फेस करने के लिए health education की ज़रूरत होती है। अगर हम health education की एक डेफिनेशन की बात करें तो health education is the part of education which is followed enable us to maintain health, जो कि हमारे को हमारी हेल्थ को मेंटेन करने में हेल्प करता है, ठीक है। और ये बेसिकली हमारे, हमारी पर्सनल लाइफ में कुछ चेंजेस लाने में, ताकि जो हमारी डेवलपमेंट है वो विदाउट एनी प्रॉब्लम होती रहे, ठीक है ना। अगर हमारी हेल्थ खराब होगी तो हम अच्छे से डेवलप नहीं कर पाएंगे, ना ही हम पढ़ पाएंगे, ना ही हम ग्रो कर पाएंगे। तो इसीलिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है हमारी हेल्थ को मेंटेन करना, और health education के थ्रू हमें पता चलता है कि हम अपनी हेल्थ को पर्टिकुलरली अच्छे तरीके से कैसे मेंटेन कर सकते हैं, ठीक है। अगर हम आगे कुछ और डेफिनेशंस की बात करें तो health education एक, अ, बेसिकली जो है sum of experiences which favor, uh, favorably influences habit, attitudes and knowledge relating to individuals, community and social health. Basically हमारी हैबिट्स को ठीक करना भी एक तरीके की health education है। फॉर एग्जाम्पल, हम सुबह उठते हैं, वाटर कितना पीते हैं, किस तरह से पूरे दिन में हमारे छः से सात ग्लास हम पी रहे हैं, नहीं पी रहे हैं, हम प्रॉपर वर्कआउट कर रहे हैं, नहीं कर रहे, ये सब हमारे health education का पार्ट होता है। health education में सिर्फ हेल्थ ही नहीं, हमारी पूरी बॉडी, माइंड, हमारे personal as well as hygiene, सभी चीज़ों को कवर करते हुए ये चलता है। अब आते हैं हम सबसे पहला पॉइंट हमारा, अगर हम समराइज कर दें कि health education बेसिकली क्या है, तो ये एक एजुकेशनल प्रोसेस है। नेक्स्ट प्रोसेस है, अ, हमारा लर्निंग और चेंजिंग का। क्या लर्निंग और चेंजिंग का? हमारा जो पैटर्न है उसी को, जो हमारा बिहेवियर पैटर्न है, जो हमारा पर्सनल पैटर्न है, जो चल रहा है, उसी को चेंज करना, उसी को लर्न करना, उसी को प्रॉपर करना इज health education. मतलब गलत चल रहा है तो भी हमें उसे ठीक करना। लाइक हमारी आदत होती है हम बारह बजे सो के उठते हैं, रात को नौ बजे खा के सो जाते हैं तुरंत, तो ये सब पैटर्न को चेंज करना health education में आता है। वो हमें सिखाता है कि पैटर्न चेंज करना ज़रूरी क्यों है। देन गुड हेल्थ को गेन करना health education का मेन पर्पस होता है। पीपल को, अ, लोगों को मतलब, अ, अच्छा लाइफस्टाइल अडॉप्ट करना, ताकि वो अच्छा लाइफस्टाइल अडॉप्ट करे, हेल्दी लाइफस्टाइल अडॉप्ट करे, उसके लिए भी health education की ज़रूरत है। साथ में हमारे हेल्थ से रिलेटेड, हमारे बिहेवियर से रिलेटेड नॉलेज के लिए भी health education ज़रूरी है, और साथ में अपनी हैबिट स्किल्स की फॉर्मेशन के लिए health education ज़रूरी है, ठीक है। अब आ जाते हैं इसके एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स। एम्स और ऑब्जेक्टिव्स क्या क्या है? सबसे पहले तो एक हमारा साइंटिफिक पॉइंट ऑफ व्यू है, मीन्स ये एक साइंटिफिक पॉइंट ऑफ व्यू किसके टुवर्ड्स है, टुवर्ड्स आवर हेल्थ। नेक्स्ट जो है ये हमारी डेवलप करता है एक हेल्दी डिज़ायर को कि हम हेल्दी रहे, उसके लिए जो है हमें एकदम रेडी करता है कि हमें रहना चाहिए हेल्दी, और ये हमारे लिए बेनिफिशियल है। साथ में थर्ड एम हो जाता है कि ये हमारी हेल्थ प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई करने में मदद करता है, जिससे हम उसको ओवरकम ईजीली कर सके, उसके कॉजेज जान सके, उसको रिमूव कर सके। नेक्स्ट आ जाता है हमें करंट इवेंट्स को, अ, इवेंट्स में इंटरेस्ट लेने में मज़ा आता है, हम उनमें इंटरेस्ट लेते हैं रिलेटेड टू द हेल्थ, ठीक है। उसके बाद जो है हम अपनी डिजायरेबल हेल्थ पैटर्न्स को सुधार सकते हैं, अपने बिहेवियर को सुधार सकते हैं इसके थ्रू, और फर्स्ट एड की भी नॉलेज हमें health education के थ्रू हो जाती है।
साथ ही में नेक्स्ट जो है ये हमें हेल्प करता है एच I V AIDS से अवेयरनेस दिलाने में, साथ में हमारी पर्सनल एंड सोशल क्वालिटीज़ को डेवलप करता है और जो है हमारे वेरियस ऑर्गेनाइजेशन वर्किंग जो भी होती है हमारी हेल्थ को मेंटेन करने में उसमें मदद करता है। तो ये सारे पॉइंट जो है हमें हेल्प करते हैं हमारी एजुकेशन, मतलब हमारे, जब भी हम health education कर रहे हैं तो उसका एक एम और ऑब्जेक्टिव के रूप में काम करता है। नेक्स्ट आ जाता है कि health education का स्कोप क्या है। बेसिकली हेल्थ जो है, हेल्थ का कॉन्सेप्ट जो है वो वाइड कॉन्सेप्ट है, उसमें बहुत सारी चीज़ें इंक्लूड होती है और बेसिक health education दे ही क्यों रहे हैं, ताकि अवेयरनेस क्रिएट करे लोगों के बीच में अपनी हेल्थ को इम्प्रूव करने के लिए। तो सबसे पहले अगर हम इसकी एस्पेक्ट की बात करते हैं तो बेसिक नॉलेज बॉडी के बारे में हमें पता चले, अपने एनवायरनमेंट के बारे में, साथ में क्लीनिनेस की चीज़ें इंफॉर्मेशन मिले, साथ में बैलेंस्ड और न्यूट्रिटिव डाइट के बारे में हमें पता चले, साथ में हम हमें फ्रेश एयर की ज़रूरत है, ऑक्सीजन की ज़रूरत है, लाइट प्रॉपर होनी चाहिए, वेंटिलेशन होनी चाहिए और प्रॉपर एक्सरसाइज हमें फॉलो करनी चाहिए। तो ये भी हमें health education के थ्रू ही नॉलेज होती है। साथ में जो है ये हमें वेरियस हमारी बॉडी के ऑर्गन्स के बारे में नॉलेज देता है, साथ में वेरियस सिस्टम हमारी बॉडी के कैसे काम करते हैं, जैसे हमारा अगर हम बात करें रेस्पिरेटरी सिस्टम है, सर्कुलेटरी सिस्टम है, ये सारे सिस्टम किस तरह से वर्क करते हैं, आगे पढ़ेंगे इनको डिटेल में, ठीक है। उसके बाद हमें कॉमन डिजीज़ के बारे में नॉलेज होती है अगर हम health education के बारे में जानते हैं कि कौन से टाइप्स के डिजीज़ होते हैं, कम्युनिकेबल, नॉन कम्युनिकेबल, कैसे फैलते हैं, कैसे इनके प्रिकॉशंस ले सकते हैं, ये सब चीज़ें पता चलती है। और साथ में घर में, बाहर, स्कूल में या अदर प्लेसेस पे हम सैनिटेशन कैसे रख सकते हैं, क्लीनिनेस कैसे रख सकते हैं, अपने एनवायरनमेंट को क्लीन कैसे रख सकते हैं, ये सारी चीज़ें हमारी health education के स्कोप में आती हैं। उसके बाद अगर हम बात करें health education एलिमेंट्री लेवल पे कैसे वर्क करता है, तो देखो अगर हम बात करें health education हमें physical, mental, emotional and social health, कैसी भी हमारी हेल्थ है उसके बारे में टीच करता है और मोटिवेट करता है कि हम अपनी हेल्थ को पर्सनली मेंटेन कर लें। तो पहला तो एलिमेंट्री चाइल्ड के अंदर जो भी ये प्रॉब्लम्स है या जो भी मेंटेनेंस है, चाहे वो फिजिकल हो, इमोशनल हो, सभी हेल्थ को मेंटेन करने में हेल्प करता है। नेक्स्ट हमारे बिहेवियर में एक पॉजिटिव चेंज लेकर आता है, साथ में हमें अदर सब्जेक्ट्स लर्निंग में भी हेल्प करता है। कैसे करता है? अगर हमारी हेल्थ अच्छी होती है, पॉजिटिव माइंडसेट होता है और हम अच्छा खाते पीते हैं, एकदम सही तरीके से रहते हैं, हमारी बॉडी को रिक्वायरमेंट नहीं है भूख प्यास की, तो हमारा जो ध्यान है वो दूसरे सब्जेक्ट्स में भी ईजिली लग जाता है, ठीक है। उसके बाद जो है काफ़ी सारे जो है एजुकेशनल प्रोग्राम्स वगैरह भी होते रहते हैं जिससे कि जो है बच्चों को हेल्प मिल सके, बच्चों को गाइड कर सके और health education को बच्चों के करिकुलम का पार्ट बना दे, ताकि बच्चा जो है उसको इंजॉय करते करते और चीज़ों को भी सीखे और अपनी हेल्थ को भी ठीक रखे, इम्प्रूव करे, ठीक है। और हम health education elementary life, life sorry elementary classroom पे क्यों लेकर आते हैं, एलिमेंट्री लेवल पे क्यों इंट्रोड्यूस करते हैं, इससे बच्चे का जो बिहेवियर है वो चेंज हो, उसके उसके अंदर हेल्दी हैबिट्स आए और उनकी स्किल्स डेवलप हो।
साथ में बच्चे के अंदर काफ़ी मतलब बच्चा जो है न्यूट्रिशन प्रॉपर गेन कर पाए और उसको पता हो कि उसकी बॉडी के लिए क्या चीज़ें ठीक है और किस तरह से वो हेल्दी हेल्दी लाइफस्टाइल को मेंटेन कर सकता है। हेल्दी लाइफस्टाइल मेंटेन होगा तो पर्सनैलिटी भी अपने आप मेंटेन हो जाएगी। तो ये सब ज़रूरी है, इसीलिए एलिमेंट्री लेवल पे ये सब इंट्रोड्यूस किया गया है। साथ में जो है बच्चा जो है इसके थ्रू अपने एनवायरनमेंट में अच्छे से कम्पीट कर पाता है, एडजस्ट कर पाता है, क्योंकि एक healthy mind healthy body helps करती हेल्प करती है हर हर तरीके के एनवायरनमेंट में एडजस्ट करने में। ठीक है, अब आते हैं सबसे मेन टॉपिक, health education की क्या इंपॉर्टेंस है। हमने एम पढ़ लिया, हमने स्कोप्स पढ़ लिए, हमने साथ में एलिमेंट्री लेवल पे पढ़ लिया। अब एक्चुअली में health education की क्या इंपॉर्टेंस है, पॉइंट वाइज पढ़ते जाएंगे। सबसे पहला, ये हमें हेल्थ और हाइजीन की नॉलेज प्रोवाइड करता है। सेकंड, ये हमारी डिजायरेबल हैबिट्स को डेवलप करने में हेल्प करता है। नेक्स्ट नंबर थर्ड हो जाता है, ये हमारे जो भी हेल्थ हैजार्ड है, जो भी प्रॉब्लम होने वाली है या डिजीज़ है, उससे पहले से अवेयर करता है कि इससे बचने के प्रिकॉशंस कैसे हम ले सकते हैं। ठीक है, उसके बाद ये हमें प्रिवेंटिव प्रिकॉशन मेजर्स लेने में हेल्प करता है ताकि हम कम्युनिकेबल डिजीज से होने से पहले ही बच जाए। देखो, होने से पहले ही बचने का मतलब ये है, जैसे अभी कोविड आया था, कोरोना के केसेस आए थे, तो इसमें क्या हो रहा था, लोगों को पहले से ही बोला जा रहा था इम्यूनिटी बढ़ाओ। इम्यूनिटी बढ़ाने का मतलब है कि उस जो डिजीज़ है उससे पहले से प्रिकॉशंस ले लो, दीवार बना दो और उससे बच जाओ। तो ये हमें health education सिखाता है कि हमें किस तरह से ये चीज़ें मेंटेन करनी है। उसके बाद हमें गुड हेल्थ को मेंटेन करने की नॉर्म्स के बारे में इंफॉर्मेशन health education के थ्रू मिलती है। हमारे इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के बारे में पता लगता है थ्रू द health education. और साथ में ये हमें फर्स्ट एड की ट्रेनिंग भी प्रोवाइड करता है और हमें स्कूल गोइंग चिल्ड्रन को एक असिस्टेंट के असिस्टेंट के रूप में प्रोवाइड करता है। क्या असिस्टेंट के रूप में? ये बच्चों को जो है उनका हेल्दी लाइफस्टाइल मेंटेन करने में हेल्प करता है और साथ में एक पॉजिटिव लाइफस्टाइल बच्चों का मेंटेन होता है थ्रू दिस। पॉजिटिव लाइफस्टाइल कैसे मेंटेन होगा? बच्चा हेल्दी माइंड है, हेल्दी बॉडी है, वो अच्छा सोचेगा, अच्छा करेगा और वो स्पोर्ट्स, अदर सब्जेक्ट्स, हर चीज़ों में इन्वॉल्व होगा, तो उसका एक पॉजिटिव लाइफस्टाइल होगा। और जो जैसे नॉर्मल तो उसकी हेल्थ अच्छी ही है, तो साथ में उसकी इमोशनल हेल्थ भी इंप्रूव हो जाएगी। तो ये सारे पॉइंट्स देखते हुए health education बहुत इंपॉर्टेंट है हमारी लाइफ में। नेक्स्ट हमारा चैप्टर वाइज हम आते हैं, अगर इसी यूनिट में नेक्स्ट सब टॉपिक की अगर हम बात करते हैं तो हमारा है ह्यूमन बॉडी। ह्यूमन बॉडी मतलब एक ऐसा स्ट्रक्चर जिसमें हमारे सारे पार्ट्स इन्वॉल्व होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, ये मैं खड़ी हूँ आपके सामने, ये एक ह्यूमन बॉडी, आप अपनी बॉडी देख सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास हेड होता है, हैंड्स होते हैं, फिंगर्स होती है, पूरी बॉडी होती है, लेग्स होते हैं, शोल्डर्स होते हैं, नेक होती है, हेड होता है। ये सभी मिलाकर एक स्ट्रक्चर बनता है, वही हमारा ह्यूमन बॉडी होता है। बेसिकली ये तो हमारे बॉडी के पार्ट्स हो गए, लेकिन एक्चुअली में हमारी ह्यूमन बॉडी छोटे-छोटे सबसे फंडामेंटल यूनिट से बनी होती है। अब ये छोटी-छोटी यूनिट्स है क्या?
सभी ऑर्गेनिज्म एक सबसे छोटी यूनिट से बने होते हैं, वो सबसे छोटी यूनिट होती है हमारी सेल। सबसे छोटी यूनिट्स मिलियंस ऑफ सेल हमारी बॉडी में होते हैं। उसके बाद वो सेल्स जब इकट्ठे ग्रुप बनाते हैं तो बनता है टिश्यूज। काफ़ी सारे सेल मिलके एक जैसे सिमिलर सेल्स मिले तो एक टिश्यू बनाया, सिमिलरली और ग्रुप बने और ग्रुप बने, ऐसे करके काफ़ी सारे हमारी बॉडी में टिश्यू बने हुए हैं। उसके बाद जब टिश्यूज जुड़ते हैं, एक पहले सेल्स का ग्रुप बना, बहुत सारे सेल्स थे हमारे पास, ठीक है, उसके बाद उन सेल्स ने मिलके, जैसे ये चार पांच सेल ने मिलके एक टिश्यू बनाया, ये चार पांच सेल मिलके एक टिश्यू बनाया, उसके बाद कुछ टिश्यूज मिलके ऑर्गन बनाते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमारा एक ऑर्गन लिवर बना दिया, हार्ट बना दिया, कोई भी एक ऑर्गन बना दिया, चाहे वो इंटरनल हो एक्सटर्नल हो। ऑर्गन के बाद उन ऑर्गन्स को जोड़ के जो ऑर्गन एक जैसे फंक्शंस परफॉर्म करते हैं उनका पर्टिकुलर एक ऑर्गन सिस्टम बन जाता है। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें कि जब भी हम अपने सांस लेने की बात करते हैं, अपने रेस्पिरेटरी सिस्टम की बात करते हैं, तो उसमें हमारे कौन से कौन से ऑर्गन काम करते हैं। एक तो हमारा नोज हेल्प करता है हमें, लंग्स हमें हेल्प करता है, हमारी जो विंड पाइप है वो हमें हेल्प करती है। तो इसके पार्ट्स हो जाएंगे, ये ऑर्गन मिलके एक ही काम परफॉर्म करते हैं रेस्पिरेशन का, तो वो हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम बनाएंगे वो वाले ऑर्गन मिलके। अब हार्ट वाले अलग काम करते हैं, पंप का काम करते हैं, आर्टरीज वीन्स उसमें होंगी, तो वो एक सिस्टम होगा। तो सिमिलरली एक जैसे ऑर्गन्स मिलके एक ऑर्गन सिस्टम बनाते हैं। और हमारी बॉडी में 10 से 11 हमारे ऑर्गन सिस्टम्स हैं, वो मिलके एक पूरी ऑर्गेनिज्म को बनाते हैं, एक ह्यूमन बॉडी को पूरा डेवलप करते हैं। तो इस तरह से हमारा पूरा ह्यूमन बॉडी का स्ट्रक्चर होता है। अगर हम आगे बात करें तो हमने ये सारी बात कर ली, सिमिलर सेल्स मिलके ही एक टिश्यू बनाता है जो कि सिमिलर फंक्शन परफॉर्म करता है, ठीक है। अब हम अगर बात करें डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स और सिस्टम्स की बात में, तो अगर हम बात करें डिफरेंट पार्ट्स का डिफरेंट काम होता है। फॉर एग्जांपल मेरा हाथ का काम है लिखना, मेरे मुंह का काम है बोलना, ऐसे ही मेरे पैरों का काम है चलना। तो सिमिलरली हमारी बॉडी में जितने भी ऑर्गन्स होते हैं, पर्टिकुलर ऑर्गन का पर्टिकुलर अलग अलग काम होता है। अगर हम बात करें हमारे एक इंटरनल ऑर्गन हार्ट की, तो हार्ट जो है जो है हमारा ब्लड को पंप करता है, ठीक है ना। ये वो वाला हार्ट नहीं है कि ऐसे करके आप दे देते हैं, वो हार्ट एक्चुअली है ही नहीं, और शेप एक्चुअली में हार्ट की वो होती भी नहीं है, ठीक है ना। तो बेसिकली काम होता है ऐसे, हमारा जो किडनी होता है प्योरीफाई करने में हेल्प करती है ब्लड को। तो ये सारे इनके पर्टिकुलर फंक्शन है जैसे हमारे अलग अलग बॉडी पार्ट्स के होते हैं, ठीक है। अगर हम फंक्शंस की और बात करें तो हम लिख सकते हैं ये हमारे रेगुलेशन में हेल्प करते हैं, ब्लड रेगुलेशन हो गई, बॉडी के फंक्शंस को रेगुलेट कर रही है, साथ में न्यूट्रिशन डाइजेशन वगैरह में हेल्प करते हैं, साथ में जो है मोशन लोकोमोशन, चलने फिरने में, वॉकिंग करने में, जो जितने भी फंक्शंस एक्टिविटीज़ परफॉर्म करने में ये ऑर्गन्स हेल्प करते हैं, और रिप्रोडक्शन में भी हमारे डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स। अब ये मैंने जो काम बताए हैं थोड़े बहुत बेसिक, ये अलग अलग फंक्शन अलग अलग हमारा सिस्टम परफॉर्म करता है, ठीक है। अगर हम बात करें ह्यूमन बॉडी एक मशीन की तरह वर्क करती है, और बेसिकली ये चार फंक्शंस जो मैंने पहले बोले, मोशन और लोकोमोशन का काम करती है, न्यूट्रिशन का काम करती है जिसमें वो डाइजेशन फूड करती है, रेस्पिरेशन करती है, सर्कुलेशन ऑफ ब्लड करती है, तो मीन्स न्यूट्रिशन का काम करती है। थर्ड वो है रिप्रोडक्शन का काम करती है और चौथा जो है वो नर्वस सिस्टम के काफ़ी सारे फंक्शंस को, बॉडी को कंट्रोल रेगुलेट करने में हेल्प करती है। तो ये बेसिक फंक्शंस हो गए। अब हम धीरे धीरे अलग अलग ह्यूमन बॉडी के ह्यूमन मतलब सिस्टम पढ़ेंगे और उनके फंक्शंस पढ़ेंगे। पहले मैं आपको सारे सिस्टम बता रही हूँ, एक एक करके सुनते जाओ। Reproductive system, digestive system, nervous system, respiratory system, circulatory system, urinary system, immune system, endocrine system, skeletal system, muscular system and excretory system. ये सारे सिस्टम हमारी बॉडी में है और भी हो सकते हैं, बट अभी आपकी बुक के अकॉर्डिंग इतने ही हैं, तो मैंने सारे आपको नाम बता दिए। लिख लो, जितने पेपर में नहीं आएगा कि सारे लिखने हैं, पेपर में आ गया ह्यूमन बॉडी को एक्सप्लेन करो, अच्छे से बताओ उसके बारे में, या कोई भी एक ऑर्गन लेके ऑर्गन सिस्टम को एक्सप्लेन करो। तो आप मतलब अगर ह्यूमन बॉडी आ जाता है तो चार पाँच एक्सप्लेन कर सकते हैं। अब इनके अंदर क्या क्या हम लिखेंगे, कैसे लिखेंगे, सुनो आप ध्यान से। अगर हम सबसे पहले बात करते हैं हमारे स्केलेटल सिस्टम की, तो स्केलेटल स्केलेटल सिस्टम मतलब होता है स्ट्रक्चर ऑफ बोन्स, मतलब हड्डियों का ढांचा। हड्डियों का ढांचा बेसिकली हमारी बॉडी में, ह्यूमन बॉडी में 206 हड्डियाँ होती है। अगर हम बेबी की बात करें तो बेबी में जो है 300 के आसपास हड्डियाँ होती है। अब वो अब हम जैसे जैसे बड़े होते हैं तो बच्चे की जो छोटी छोटी बहुत सारी हड्डियाँ होती है वो अटैच होकर एक बड़ी हड्डी बन जाती है, इसलिए 300 से 206 में वो हड्डियाँ कन्वर्ट हो जाती हैं। ठीक है, अब ये बोन्स जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है, ये हमारी बॉडी को सपोर्ट प्रोवाइड करती है। और जो स्केलेटल सिस्टम है बेसिकली एक हड्डियों का ढांचा है जो हमारे इंटरनल ऑर्गन्स को भी प्रोटेक्ट करता है। डिफरेंट डिफरेंट हमारे है, जैसे हमारा स्कल है वो एक स्केलेटल सिस्टम है और स्कल के अंदर जो है हमारा ब्रेन उसको वो प्रोटेक्ट करता है। सिमिलरली जो हमारे ये पूरा बैकबोन वाला हमारा होता है, इसमें जो है हमारे हार्ट, लंग्स वगैरह, स्टमक वगैरह ये सब प्रोटेक्ट होते हैं। तो ये सारा क्या है हमारा एक स्केलेटल सिस्टम का पार्ट है। इसमें और लिखा हुआ है कि 206 बोन्स होती है जो कि कार्टिलेजेस के साथ जुड़ी हुई होती है हमारी। साथ में ये हम बोन्स क्या करती है, हमारी बॉडी को सपोर्ट प्रोवाइड करती है और प्रोटेक्ट करती है हमारे ऑर्गन्स को। ठीक है, नेक्स्ट आ जाते हैं, ये हो गया हमारा स्केलेटल। उसके बाद आता है मस्कुलर सिस्टम। जब हम मस्कुलर सिस्टम की बात करें तो ये जो हमारी मसल सिस्टम है, जो हमारी बोन्स के ऊपर एक ढांचा बना हुआ है, पूरा मांस का ढांचा, वो होता है हमारा muscular system. Muscular system basically fleshy part होता है जो कि डिफरेंट पार्ट्स में हमारी पूरी बॉडी में प्रेजेंट होता है। ये हमें कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन, मतलब ऐसे कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन में हेल्प करता है और ये हमारी बॉडी की मूवमेंट में हेल्प करता है, क्योंकि हम जो है ऐसे जैसे मेरी हड्डी, अगर हड्डी हड्डी होती तो हम किस तरह से मूवमेंट करते, तो बेसिकली हमारी मसल्स हमें मूवमेंट में हेल्प करता है। साथ में ये बोन्स के पूरे स्ट्रक्चर को कवर करता है और बॉडी को एक फॉर्म देता है, एक शेप देता है। ठीक है, और अगर हम बात करें तो कुछ हमारी मसल्स दो टाइप की होती है, voluntary as well as non voluntary. Voluntary muscles जो हमारे कहने पे काम करती है, जो मतलब बेसिकली हमारे कंट्रोल के अंदर होती है। वॉलेंट्री होगी ना, हम अपने कंट्रोल में रख सकते हैं, और इनवॉलेंट्री जो अपनी मर्जी से काम करते हैं। अगर हम बात करें इनवॉलेंट्री मतलब जो आपकी नहीं सुनेगी, आपका पेट डाइजेशन कर रहा है वो आपकी नहीं सुनेगा, वो खुद करेगा, लेकिन आप अपने हैंड को अपनी मर्जी से हिला रहे हो या अपनी मसल्स को ऐसे स्ट्रेच और, अ, रिलैक्स कर रहे हो, तो ये आपकी वॉलेंट्री मसल्स हो जाएगी जिसपे आपका खुद का जो है बस चलता हो, और जिस पे नहीं चलता जैसे लंग्स वगैरह हमारे इंटरनल पार्ट, वो हमारे इनवॉलेंट्री मसल्स के पार्ट हो जाएंगे। देन आता है third number circulatory system. Circulatory system basically हमारे बॉडी ब्लड सप्लाई को हेल्प करता है, ब्लड को सर्कुलेट करने में हेल्प करता है। इसमें हमारा हार्ट्स आ जाता है, वीन्स और आर्टरीज आ जाती है, ठीक है। ब्लड सप्लाई में काम करता है और ये हमारे हार्ट को, हार्ट में ब्लड को पंप करने में हेल्प करता है। साथ में जो है वीन्स बेसिकली क्या करती है, पार्ट्स से लेके बॉडी पार्ट्स, मान लो हमारी बॉडी में पार्ट्स में खून है, उस बॉडी पार्ट से खून हार्ट तक लेके जाती है, मतलब प्यूरिफाई एक सर्कल चलता है ना, साइकिल चलती है। और आर्टरीज का काम होता है हार्ट से लेके पूरे बॉडी पार्ट तक। याद करने का तरीका बताती हूँ, आर्टरीज हार्टरीज, आर्टरीज हार्टरीज, ऐसे याद कर लो तो मीन्स आर्टरीज मीन्स हार्ट से लेके जाती है और वीन्स बॉडी पार्ट से लेके जाती है हार्ट तक। इस तरह से हमारी बॉडी में जो ब्लड है वो सर्कुलेट होता है। देन हमारा आता है एंडोक्राइन सिस्टम। एंडोक्राइन सिस्टम क्या कहता है, एंडोक्राइन सिस्टम में हमारी बहुत सारी डक्टलेस ग्लैंड्स होती है एकदम, जिसमें हमारे जो है, अ, सिक्रेशन होती है इन ट्यूब्स, हाँ ट्यूब्स, डक्ट, डक्ट्स मतलब बेसिकली ट्यूब्स होती है जिसमें से हमारी सारी चीज़ें पास होती है, ठीक है। ये हमारी हार्मोनल पे काम करती है, हार्मोन्स पे वर्क करती है। बेसिकली एंडोक्राइन, एंडोक्राइन ग्लैंड्स जो होते हैं वो सेवन हमारे होते हैं। नंबर वन इज, लिख लो आप ये, pituitary gland, thyroid gland, parathyroid, thymus, adrenals, pancreas और गोनाड्स। ये सारे जो है हमारे, अ, ग्लैंड्स होते हैं और ये डिफरेंट डिफरेंट ग्लैंड्स का डिफरेंट डिफरेंट वर्क होता है। बेसिकली ये हार्मोन्स को सिक्रेट करने का काम करते हैं। हमारी बॉडी में जो भी चेंजेस आते हैं हार्मोन्स, कभी होता है ना मूड स्विंग्स हो रहे हैं हार्मोन्स, कभी स्ट्रेस हार्मोन्स रिलीज हो रहे हैं, कभी हमें बहुत स्ट्रेस हो जाता है, तो ये सब चीज़ें जो है हार्मोन्स का काम हमारा ये एंडोक्राइन सिस्टम करता है। और बेसिकली, अ, बॉडी इनके थ्रू अगर ये हार्मोन्स सही से काम नहीं करेंगे, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस, अ, हार्मोन आ गए, हाइट वाले हार्मोन्स ही नहीं आए, तो इससे क्या होगा, हमारी बॉडी प्रॉपरली ग्रो नहीं कर पाएगी। तो इसीलिए बोलते हैं ना हार्मोन बैलेंस होने चाहिए। अ, गर्ल्स को जो प्रॉब्लम्स हो जाती है उसमें भी क्या प्रॉब्लम होती है, बेसिकली हमारे हार्मोन्स इम्बैलेंस हो जाते हैं। तो इस वजह, इस वजह से ये भी ज़रूरी होता है कि हम अपने एंडोक्राइन सिस्टम को भी अच्छे से रखें ताकि हमारे हार्मोन्स बैलेंस रहें।
नेक्स्ट आ जाता है फिफ्थ हमारा नर्वस सिस्टम। नर्वस मतलब दिमाग, हम नर्वस भी दिमाग से हो जाते हैं तो हमें नर्वस तो होना ही नहीं है। अब नर्वस सिस्टम में हमारा ब्रेन आता है बेसिकली, और एक स्पाइनल कॉर्ड हमारी जुड़ी होती है जो पूरी बॉडी में सिग्नल प्रोवाइड करती है। हम जैसे ये हमेशा का एग्जाम्पल है, गरम ग्लास रखा हुआ है, हाथ तुरंत हम हटा लेते हैं बिकॉज ऑफ नर्व्स। हमारी नर्व्स हमें इंफॉर्मेशन देती है, हमारा ब्रेन जो है हमारी पूरी बॉडी की वर्किंग को कंट्रोल करता है, कंट्रोल करता है बॉडी को। स्पाइनल कॉर्ड होती है, इसमें स्कल होता है, ब्रेन होता है, इसके पार्ट होते हैं। बेसिकली डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स को कोऑर्डिनेट करने में हेल्प करता है और हमारी पूरी बॉडी की फंक्शनिंग में हेल्प करता है। देन हमारा आ जाता है रेस्पिरेटरी सिस्टम। ये क्या करता है, हमारी एयर को प्योरीफाई करता है। साथ में इसमें क्या क्या होता है, अगर हम पूछे कि रेस्पिरेटरी सिस्टम के पार्ट्स बताओ, तो नंबर वन आ जाता है आपका फार्निक्स, जो कि थ्रोट हम गले को कह सकते हैं। लार्निक्स हमारा वॉइस बॉक्स जिससे हमारी वॉइस आती है। नेक्स्ट विंड पाइप, हमारी विंड पाइप तो आपको पता ही है, और हमारे जो ब्रोंकाई होते हैं और लंग्स, जो हमारे पूरे लंग्स वाला सिस्टम होता है। तो ये जो है हमारे रेस्पिरायर रेस्पायर में हेल्प करते हैं, सांस अंदर लेते हैं, सांस बाहर छोड़ते हैं। अंदर पता ही है सबको, ऑक्सीजन लेते हैं और बाहर कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, ठीक है। तो इस तरह से हमारी ब्लड, जो भी ब्लड की जो सॉरी जो एयर है वो प्योरीफाई होती जाती है। इस तरह से हमारा पूरा रेस्पिरेटरी सिस्टम काम करता है। इसमें हम इनहेल और एक्सहेल करते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है next excretory system. Excretory, excretory को याद करो एक्स्ट्रा से। एक्सक्रीटरी मतलब जब भी हमारी बॉडी में एक्स्ट्रा जो पार्ट होता है उसको रिमूव करने की बात होती है तो वो हमारा एक्सक्रीटरी सिस्टम वर्क करता है। हमारे हर हर फंक्शन कुछ ना कुछ का, हमारे हर पार्ट्स कुछ कुछ ना काम कर रहे हैं, तो सिमिलरली वेस्ट रिमूवल का काम एक्सक्रीटरी का होता है। इसमें अगर हम बात करें तो लार्ज इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन, हमारी किडनीज, ये हेल्प करती है और हमारी बॉडी से वेस्ट को आउट कर देती है। जो भी हम खाना खाते हैं डाइजेशन होता है, सारा फूड जो है ब्लड बन जाता है और पूरी बॉडी में ट्रांसफ़र हो जाता है। जितना भी बचा हुआ फूड होता है, जो हमारा गंदा फूड होता है, वो थ्रू एनस हमारा बाहर आ जाता है। एक्सक्रीटरी सिस्टम इस पे काम करता है और अच्छी अच्छी चीज़ों को, प्रोटीन, विटामिन, फैट, सारे न्यूट्रिएंट्स को निचोड़ के खाने में से निकाल लेता है और जो खाली बच गया अब उसको रफेज, मतलब रफेज हमें हेल्प करता है ताकि हमारा डाइजेशन अच्छे से हो, तो उसके थ्रू हमारा बॉडी बाहर चला जाता है कूड़ा। अब ये कूड़ा जब बाहर गया है तो इसके लिए दो फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, roughage as well as water. तो वो जो है हमें अच्छे क्वांटिटी में लेना चाहिए, ठीक है। फिर आता है हमारा नेक्स्ट सिस्टम डाइजेस्टिव सिस्टम। सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे अच्छा, सबसे ईजी, सबने शुरू से ही पढ़ा है। डाइजेस्टिव सिस्टम में हमारा फूड पाइप होती है, ईसोफेगस जिसे हम कहते हैं, साथ में स्टमक होता है और इंटेस्टाइन्स होते हैं, ठीक है। डाइजेशन किस तरह से होता है, हमने कुछ भी खाया, थ्रू माउथ शुरू होता है जिसमें हम इंजेक्शन करते हैं, फिर हमारा फूड अंदर जाता है, एसिमिलेशन होता है, एब्जॉर्प्शन होता है, एजेशन हो जाता है, ये सारे हमारे जो है प्रोसेस चलते हैं। खाना खाया, पेट में गया, यहाँ पे स्टमक में डाइजेशन शुरू हुआ। डाइजेशन मुंह से स्टार्ट हो जाता है, हमेशा स्टार्ट रखना, याद रखना। अगर क्वेश्चन आता है कि from where does digestion starts, from mouth, ठीक है। और ये हमारी जो फूड पाइप है इसका दूसरा नाम होता है ईसोफेगस, ओ से स्पेलिंग स्टार्ट होती है। देन अगर हम बात करते हैं खाना पेट में जाके कुछ गैस्ट्रिक जूसेस आते हैं जो फूड को और छोटे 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 पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं, उससे हमारा खाना यूटिलाइज होता है और फिर आगे का प्रोसेस चलता है, ठीक है ना। स्टमक वगैरह आ जाते हैं, हाँ, स्लाइवा, हमारे मुंह से स्लाइवा आता है, वो भी हेल्प करता है हमारे फूड को अच्छे से बिल्कुल जूसी फॉर्म में बनने में, ठीक है। इसलिए बोला जाता है चबा के खाना चाहिए जिससे डाइजेशन अच्छा हो। नेक्स्ट आता है हमारा रिप्रोडक्टिव या फिर जेनिटल सिस्टम। आ सकता है कि जेनिटल का दूसरा नाम या रिप्रोडक्टिव का दूसरा नाम, ठीक है। रिप्रोडक्शन में हेल्प करता है, एक यंग वन से दूसरा यंग वन प्रोड्यूस करने में हेल्प करता है। रिप्रोडक्शन में एक अगर पेरेंट है तो बेबी को प्रोड्यूस करने में रिप्रोडक्शन का सिस्टम हेल्प करता है। अगर हम बात करें रिप्रोडक्टिव सिस्टम्स की, रिप्रोडक्टिव पार्ट्स की, मेल्स में जो एक्सटर्नल ऑर्गन्स होते हैं, पेनी, पेनीज होते हैं, स्क्रोटम होते हैं, और फीमेल्स में एक्सटर्नल ऑर्गन्स की अगर हम बात करें तो वेजाइना और ब्रेस्ट होते हैं। Then अगर हम बात करें आ, कुछ अलग अलग पार्ट्स होते हैं बॉडी में और वो जो है रिप्रोडक्शन में हमारे हेल्प करती हैं। तो अगर हम बात करें तो ये देखो, हर एक पार्ट का कुछ ना, हर एक बॉडी में पार्ट का एज वेल एज सिस्टम का कुछ अलग अलग काम होता है। अब हमारा लास्ट रह गए, लास्ट दो, that is immune system. Immune system basically हम डिजीज़ से दूर रहें और हमारी बॉडी जो है हेल्दी और एक्टिव रहे, इसलिए हमारा इम्यून सिस्टम वर्क करता है। बेसिकली प्रोटीन, ग्राम वगैरह को यूटिलाइज करने में, जो भी हमारा एनर्जी पार्ट है उसको यूटिलाइज करने में इम्यून सिस्टम काम करता है। नेक्स्ट हमारा आ जाता है यूरिनरी सिस्टम, लास्ट है, इसके बाद ये वाला फिनिश होता है। एक्सक्रीटरी पार्ट जो है ये बेसिकली एक एक्सक्रीटरी सिस्टम जैसा ही काम करता है, बस इसमें पहले वाले में तो हमारा रिमूव वेस्ट होता था, इसमें हमारा जो लिक्विड वेस्ट होता है वो बाहर आता है, यूरिन फॉर्म में वेस्ट रिमूव हो जाता है, ठीक है। तो ये इसमें हमारे यूरिनरी ब्लैडर हो जाते हैं, किडनीज इसके पास हो जाते हैं, और ये भी एक तरीके का एक्सक्रीटरी सिस्टम है, बस इसमें वाटर फॉर्म में, लिक्विड फॉर्म में जो वेस्ट है यूरिन की फॉर्म में बाहर आता है। तो ये हो गया हमारा पूरा कंप्लीट। अच्छा, इसमें कुछ क्वेश्चंस बनते हैं जैसे कि describe in details different human body system and their functions, इस तरह के क्वेश्चन आ जाएंगे, बेसिक बेसिक क्वेश्चंस। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं हेल्थ इश्यूज ऑफ एडोलसेंस। सबसे पहले एडोलसेंस का मीनिंग जानते हैं। बेसिकली एडोलसेंस या एडोलसेंट की हम बात करें तो एडोलसियर वर्ड है जिसका मतलब होता है टू ग्रो और to grow to maturity, maturity level तक पहुंचना। बेसिकली ये एक पीरियड होता है ट्रांजिशन का, चेंज का पीरियड होता है। ट्रांजिशन मतलब चेंज का पीरियड होता है चाइल्डहुड से अडल्टहुड। एक बच्चा चाइल्ड से अडल्टहुड बनता है through the process of adolescence. Adolescence बीच में आता है तो वो चाइल्ड से अडल्ट में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। अगर हम बात करें हेल्थ इश्यूज़ की तो उसके बाद उसके ऊपर अभी आते हैं हम हम इसमें कुछ डेफिनेशंस की बात कर लेते हैं। जैसे जैसे हम बढ़ते हैं हमारे अंदर कुछ ना कुछ चेंजेस आते हैं। बेसिकली अगर हम बात कर ले एज एडोलसेंट पीरियड कब से कब तक होता है तो डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग दस से उन्नीस साल का जो टाइम होता है वो एडोलसेंस पीरियड कहलाता है। इसमें बच्चों के अंदर कुछ ना कुछ चेंजेस आते हैं जो कि हमारे एडोलसेंस स्टेज इसे कहा जाता है, ठीक है। अगर हम इसकी डेफिनेशन की बात करें तो adolescence is the That span of year during which boys and girls move from childhood to the adulthood mentally, emotionally, socially and physically. तो हम चारों रूप में जो है अपने चाइल्डहुड से अडल्टहुड में आना शुरू हो जाते हैं। ये हमारी एडोलसेंस की स्टेज होती है। अब अगर हम बात करें प्यूबर्टी की, तो प्यूबर्टी बेसिकली क्या होता है, एक ऐसी स्टेज होती है जिसमें लड़के फादर और लड़की मदर बनने के लिए रेडी हो जाते हैं बायोलॉजिकली। मतलब उनके अंदर ऐसी क्वालिटीज़ डेवलप हो जाती है कि वो अब जो है इस एज के बाद मदर या फिर फादर बन सकते हैं। ठीक है, अगर हम कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो इसमें जो है गर्ल्स की अगर बात करें कि एडोलसेंस में क्या होता है, गर्ल्स का ब्रेस्ट साइज बढ़ जाता है, फेशियल हेयर्स बॉयज़ में आने शुरू हो जाते हैं। इस तरह की जो है कुछ ना कुछ जो हमारी कैरेक्टरिस्टिक्स है वो डेवलप होना शुरू हो जाती है। प्यूबर्टी एक स्टेज होती है जिसमें बॉय, यही मैंने अभी बताया, देन जो है कुछ ना कुछ चेंजेस बॉडी में देखने को मिलते रहते हैं। साथ में मूड जो है इरिटेटिंग हो जाता है, मूड स्विंग्स बहुत ज़्यादा होने शुरू हो जाते हैं। ठीक है, देन अगर हम बात करें क्या क्या प्रॉब्लम्स होती है एडोलसेंस की, सबसे पहले फिजिकल प्रॉब्लम की बात कर लेते हैं। तो गर्ल्स में जो है मेंस्ट्रुएशन स्टार्ट हो जाता है और नाइटफॉल्स की जो प्रॉब्लम होती है बॉयज़ में वो स्टार्ट हो जाती है। तो बेसिकली ये वाली एक प्रॉब्लम शुरू होती है, ये बेसिकली फिजिकल प्रॉब्लम हो गई। Next problem of aggressive behaviour, aggressive behaviours होना शुरू हो जाता है। नंबर थ्री, एडजस्टमेंट करने में प्रॉब्लम होने लग जाती है। नंबर फोर, मेंटल प्रॉब्लम हो जाती है, बच्चे को स्ट्रेस, टेंशन, ये सब चीज़ें देखने को ज़्यादा मिलती है स्टेज में। उसके बाद problem related to sex, sex से रिलेटेड भी प्रॉब्लम्स हो सकती है, जैसे कि अपोजिट सेक्स की तरफ अट्रैक्शन ज़्यादा होती है, ये सब चीज़ें। उसके बाद इमोशनल प्रॉब्लम्स भी होती है, इमोशंस बहुत ज़्यादा आते हैं, इमोशनल इम्बैलेंस होना शुरू हो जाता है। तो ये प्रॉब्लम्स एडोलसेंस में देखने को बहुत ज़्यादा मिलती हैं। अगर हम बात करें कुछ हेल्थ इश्यूज़ की एडोलसेंस गर्ल्स में, तो इसमें आ जाता है हमारा बेसिकली अगर हम नॉर्मल हेल्दी लाइफस्टाइल, एक्सरसाइज वगैरह करते हैं तो कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती, बट बेसिकली अगर कुछ प्रॉब्लम्स आती है तो यही प्रॉब्लम्स होती है जो हमने कॉमनली डिस्कस करी। और इसमें ये होता है कि लड़कियों के अंदर एक जो है कॉन्फिडेंस की प्रॉब्लम थोड़ी कम हो जाती है, इस टाइम पे कॉन्फिडेंस गिर जाता है, साथ में जो है उनको थोड़ा नॉन थ्रेटनिंग सा एनवायरनमेंट लगने लग जाता है, एडजस्ट ढंग से नहीं हो पाते हैं और फैमिली कंसर्न बढ़ जाता है और ऐसा लगता है कि अटेंशन की ज़रूरत होती है, ये सब चीज़ों की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। अगर हम बात करें, क्वेश्चन अराइज होता है why should be focus on adolescence girls, girls पे क्यों फोकस होना चाहिए? तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि हम जो है इस टाइम पे हमारी हैबिट फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा गलत हो सकती है, जो भी है इसी में हम इमोशनली इम्बैलेंस होते हैं तो हम चीज़ों को जल्दी जल्दी ग्रैब करना शुरू करते हैं, तो ठीक है, इस वजह से हमें बहुत फोकस की ज़रूरत होती है। साथ में जो है सेक्सुअली एक्टिव हो जाता है बच्चा, हार्मोन चेंजेस आ रहे हैं तो अपोजिट सेक्स की टुवर्ड्स जो है अट्रैक्शन ज़्यादा बढ़ती है, तो उस उस टाइम पे ध्यान रखना है क्योंकि इतनी नॉलेज बच्चों को होती नहीं है। ठीक है, और साथ में जो है रिप्रोडक्टिव नीड्स के लिए प्रॉब्लम हो सकती है, तो इसलिए ध्यान रखना है। और गलत हैबिट्स पिकअप हो सकती है, और साथ में जो फिजिकल ग्रोथ हो रही है बहुत तेज़ी से, उसका बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होता है कि उससे कोई जो है प्रॉब्लम ना हो जाए, हेल्थ इश्यूज़ ना क्रिएट हो जाए। और साथ में जो है सब्सटेंस अब्यूज़ की भी आदत लग सकती है, कुछ बच्चे जो गलत आदत, अल्कोहल, ड्रग्स वगैरह में चले जाते हैं, तो उसकी प्रॉब्लम भी इसी एज में ज़्यादातर देखने को मिलती है। बोलते हैं ना ये एज वो वाली एज है जिसमें बच्चा बन भी सकता है और बिगड़ भी सकता है, तो वही वाली चीज़ है कि हमें जो है इस एज में बहुत ज़्यादा फोकस की ज़रूरत होती है, बहुत प्यार की बच्चों को ज़रूरत होती है। अब आते हैं हम कि कुछ और प्रॉब्लम्स आती हैं, जैसे कि अब क्या-क्या बेसिकली प्रॉब्लम्स है या प्रायोरिटी है, हेल्थ इश्यूज़ क्या-क्या देखने को मिलते हैं। पहला तो हो जाता है issue regarding menstruation. Menstruation cycle basically 28 days की होती है, ठीक है। फिर वो, अ, पर्टिकुलर, अ, 28 डेज बाद रिपीट होती है, 6 टू 7 डेज या 2 टू 5 डेज के बीच में वो चलती है साइकिल। उसके बाद इसमें बॉडी में काफ़ी सारे हार्मोनल चेंजेस आते हैं। देन अगर हम बात करें तो ये जो है स्टार्ट हो जाते हैं बेसिकली 12 से 16 साल की उम्र में, और जो है 21 से 41 डे की ये साइकिल चलती है, किसी के 28 30, ठीक है। अगर उससे ज़्यादा हो रहा है तो प्रॉब्लम हो जाती है। और बेसिकली 2 से 2.5 साल लगते हैं ये साइकिल को एकदम रेगुलर होने में, ठीक है। शुरू के साल में तो कुछ कम ज़्यादा उस तरह से रहता है, बाद में 2 से 2.5 साल इसको पूरी लग जाते हैं और प्रॉपरली ये तुम्हारी रेगुलर होनी शुरू हो जाती है, ठीक है। अगर हम बात करें कि प्रॉब्लम होती है, एक प्रॉब्लम आपके पास आएगी आपकी ऐसे करके आपकी कोई प्रॉब्लम है एमिनोरिया, ठीक है। ये प्रॉब्लम बेसिकली कब होती है, जब बेसिकली पीरियड का टाइम क्या होता है, जो मेंस्ट्रुएशन का टाइम होता है वो 12 से 16 की उम्र में आना शुरू हो जाता है, लेकिन मेंस्ट्रुएशन शुरू हो जाती है। बट अब अगर 16 साल तक भी मेंस्ट्रुएशन स्टार्ट नहीं होती है तो उसको ये वाली बीमारी गर्ल्स को हो जाती है, ठीक है, एमिनोरिया। उसके बाद हमारा नेक्स्ट आ जाता है, ये वाली प्रॉब्लम्स की वजह से भी हमें बहुत ध्यान देना होता है, प्रॉब्लम्स इनको प्रायोरिटी देनी होती है, हेल्थ इश्यूज इससे बाद में आगे जाके प्रॉब्लम होती है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं हमारा जो प्रॉपर जो मीनार्क है, फर्स्ट साइकिल प्रॉपरली नहीं आती है तो डिसफंक्शनल यूट्रीन ब्लीडिंग उसको हम बोलते हैं, ठीक है। और भी जो है पेनफुल मेंस्ट्रुअल क्रैम्प्स भी इसमें बहुत ज़्यादा होते हैं, पेट दर्द, पेन स्ट्रोक, ये सब चीज़ें, डिप्रेशन, मूड स्विंग्स, ये सारी प्रॉब्लम देखने को मिलती है, ठीक है। और अब नेक्स्ट बात करते हैं, ये तो पहला हो गया हमारा जो भी हमने बात की, अ, मेंस्ट्रुएशन से रिलेटेड प्रॉब्लम। नेक्स्ट हमारी एक्सरसाइज और न्यूट्रिशन। एक्सरसाइज करने का तो मन करता ही नहीं है, बट स्टिल एक्सरसाइज बहुत इंपॉर्टेंट होती है। और बेसिकली पूरे ही टाइम पे हमें न्यूट्रिशन को लेना बहुत ज़रूरी होता है, proper nutrition is very important. Personal hygiene की बहुत ध्यान रखना होता है, मतलब बोल रहे हैं कि as a girl as a boy कुछ भी बोलो आप, एडोलसेंट एज में क्या क्या चीज़ों का हमें प्रॉपर मेंस्ट्रुएशन के टाइम पे ध्यान रखना चाहिए, प्रॉपर एक्सरसाइज का, न्यूट्रिशन का, साथ में पर्सनल हाइजीन का, साथ में ड्रग अब्यूज़ वगैरह चीज़ों से दूर रहना चाहिए, और हार्मोन्स जो हमारे इम्बैलेंस होते रहते हैं उनका भी प्रॉपर रहना चाहिए। और मेंटल हेल्थ की प्रॉब्लम भी बहुत होती है, उस पर भी फोकस करना है। और माल न्यूट्रिशन और ओबेसिटी की भी प्रॉब्लम बहुत बढ़ जाती है, कुछ बच्चे बहुत ज़्यादा मोटे हो जाते हैं, बहुत वेट गेन कर लेते हैं, कुछ बहुत पतले हो जाते हैं, माल न्यूट्रिशन हो जाता है, ठीक है। अब इन प्रॉब्लम्स को कैसे मेंटेन करेंगे, what is the steps, how we will maintain the adolescent problems. तो सबसे पहले पेरेंट्स की गाइडेंस बहुत ज़रूरी है, पेरेंट्स का लव, केयर, अफेक्शन बहुत ज़रूरी थी, ज़रूरी है, कोऑपरेशन बहुत ज़रूरी है, साथ में सूटेबल एनवायरनमेंट होना चाहिए और मोटर डेवलपमेंट की एजुकेशन प्रोवाइड करनी चाहिए और सेक्स एजुकेशन भी बच्चों को प्रोवाइड करनी चाहिए, क्योंकि जितना हम हिचकिचाएंगे, जितना हम ओपन अप नहीं होंगे, उतनी प्रॉब्लम्स बढ़ेगी। तो इसलिए उसके लिए पहले ही, अभी हमने पढ़ा था ना, पहले से प्रिकॉशंस लेना, तो पहले से ही बच्चों को ये नॉलेज होनी चाहिए। तो ये सब प्रिकॉशंस हम ले सकते हैं जिससे कि बच्चों को हम ट्रीट कर सकते हैं और जान बच्चों को पता चल सकता है इन सब चीज़ों के बारे में। नेक्स्ट हो जाता है हमारा फूड एंड न्यूट्रिशन। क्या मतलब है फूड? फूड तो हमें पता ही है बेसिक नेसेसिटी होती है लाइफ की, और फूड न्यूट्रिशन से भरपूर होना चाहिए जिससे हमारी बॉडी में जो जो ज़रूरतें हैं वो पूरी हो सके। अगर हम बात करें फूड जो है, अच्छा हाँ, सबसे मेन फिफ्थ क्लास में, थर्ड क्लास में, फोर्थ क्लास में, सेकंड क्लास में हम बताते हैं बेटा फूड क्यों खाया जाता है, फूड की क्या इंपॉर्टेंस है, वाई वी नीड फूड, पहला ही क्वेश्चन होता है। तो बेसिकली प्रॉपर ग्रोथ के लिए, एक्टिविटीज़ परफॉर्म करने के लिए, अपने वर्क को टाइमली प्रॉपरली कंप्लीट करने के लिए, हेल्दी रहने के लिए, ये सब चीज़ें फूड हम इसके लिए खाते हैं और ये बेसिक नेसेसिटी होती है फॉर द सर्वाइवल, सर्वाइवल के लिए हम इसको खाते हैं, ठीक है ना। अब बात करते हैं तो फूड की कुछ डेफिनेशन के रूप में लिखा हुआ है, food refers to a substance we eat including all its variety, some of those substances are good for health while others may be for enjoyment and for the taste. Taste के लिए भी खा लेते हैं और कुछ हेल्दी भी होते हैं, कुछ न्यूट्रिशन भी देते हैं। अब फूड तो हो गया, न्यूट्रिशन क्या होता है? तो basically nutrition is defined as the science of food and its relationship to health. Basically nutrition मतलब एक हेल्थ टर्म से रिलेट कर लेता है, हमारी बॉडी की, हमारी हेल्थ को जो है बेसिकली सही करना न्यूट्रिशन हमें प्रोवाइड करता है ताकि हम हेल्दी जो है रह सकें, ठीक है। अगर हम कैलोरिक वैल्यू की बात करें फूड की, कैलोरिक वैल्यू मतलब अ कैलोरी क्या होता है, वैसे तो कैलोरी के बारे में जानो, a calorie is the amount of heat required to raise the temperature of one gram of water. One gram of water को रेज करने के लिए हमारी बॉडी में कितना जो अमाउंट की नीड होती है वो हमारी वन कैलोरी होती है, ठीक है। तो टेन डिग्री सेल्सियस को फिफ्टीन डिग्री सेल्सियस से सिक्सटीन डिग्री सेल्सियस की नीड होती है, तो ये बेसिकली कैलोरी होती है। अगर हम बात करें कि कितनी कैलोरी हमें मिलती है एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट से, तो फोर पॉइंट वन कैलोरी। अगर हम एक ग्राम फैट से बात करें तो नाइन पॉइंट थ्री कैलोरीज उससे हम गेन करते हैं। अगर हम एक ग्राम प्रोटीन से बात करें तो उससे भी हमें फोर पॉइंट वन कैलोरी का मतलब जो है हमारा ये यील्ड करती है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें फूड की क्लासिफिकेशन, फूड को कैटेगराइज किया गया है energy giving food, body building food और प्रोटेक्टिव फूड। एनर्जी गिविंग वो फूड होते हैं जो हमें एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, बेसिकली कार्बोहाइड्रेट वाले फूड, ठीक है। बॉडी बिल्डिंग जो हमारी बॉडी बनाते हैं दैट इज प्रोटीन वाले फूड। नेक्स्ट आ जाता है हमारा प्रोटेक्टिव फूड जो हमें डिजीज से प्रोटेक्ट करते हैं, जैसे कि हमारे फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स, वो हमारे आ जाएंगे सॉरी प्रोटेक्टिव फूड में। उसके बाद अगर हम बात करें कंपोनेंट्स ऑफ फूड, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, ये पांच तो फिक्स आई और दो एक रफेज और वाटर, ठीक है। पहला हो जाता है आपका प्रोटीन से शुरू करते हैं। प्रोटीन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। प्रोटीन में हमारा जो है carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, sulphur अलग अलग अमाउंट में ये प्रेजेंट होता है। और कहाँ से हमें प्रोटीन मिलता है, सोर्सेज ज़रूर लिख लो, जैसे कि एग हो गया, मिल्क हो गया, मीट हो गया, फिश हो गया और पोल्ट्री, मतलब जो सारे ये वाले डेयरी प्रोडक्ट्स वगैरह होते हैं उससे मिलता है। अब प्रोटीन हमारी बॉडी में क्या फंक्शन परफॉर्म करता है? नंबर वन, ये हमारे बॉडी टिश्यूज़ को रिपेयर करता है। नेक्स्ट, हमारे हेयर्स वगैरह को प्रोटीन प्रोवाइड करता है, बाल टूटते नहीं है ना तो प्रोटीन की वो होती है, प्रोटीन कम होता है तो हमारे बाल झड़ते हैं, ठीक है। और साथ में जो है ये हमारी केमिकल रिएक्शंस को तेज कर देता है और ऑक्सीजन को अच्छे से लेने में हेल्प करता है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है कार्बोहाइड्रेट्स। कार्बोहाइड्रेट जो है हमारी डाइट में डेली ही होता है। बेसिकली क्या करता है, एनर्जी प्रोवाइड करता है to do the work, to do the task, energy provide करता है। साथ में ये बेसिकली चीफ सोर्स है हमारा एनर्जी का। और इस कहाँ से मिलता है, सोर्स क्या है, ब्रेड हो गया, सीरियल्स हो गए, राइस हो गया, स्वीट पोटैटो हो गया, मेज़ हो गया, ठीक है। और कार्बोहाइड्रेट हमें नेचुरल शुगर जैसे फ्रूट्स वेजिटेबल से भी मिल जाता है। अब काम क्या होता है कार्बोहाइड्रेट का, पहला एनर्जी देता है, दूसरा फैट्स को ऑक्सीडाइज करता है। तुमने देखा होगा कार्बोहाइड्रेट्स फैट्स एक साथ यूज़ किया जाता है, तो फैट्स को ऑक्सीडाइज कर लेता है ये, और साथ में जो है डाइजेशन में हेल्प करता है, फूड को ब्रेक डाउन में हेल्प करता है। नेक्स्ट आ जाता है कार्बोहाइड्रेट्स के कुछ बैड इफेक्ट्स होते हैं। अगर हम कार्बोहाइड्रेट को कम ले लेते हैं, मतलब हमारी बॉडी में कार्बोहाइड्रेट कम हो जाता है तो हमारा वेट लूज होना शुरू हो जाता है, और अगर ज़्यादा हो जाता है तो हमें ओबेसिटी या फिर इंक्रीज्ड वेट की प्रॉब्लम हो जाती है, ठीक है। डेली हमें कितना कार्बोहाइड्रेट लेना चाहिए, सिक्सटी से लेके सिक्सटी फाइव परसेंट तक, ठीक है। आप जो पढ़ रहे हो ना प्लीज़ इसको वन वन लाइन में लिख लो, इससे बाहर पढ़ने की ज़रूरत नहीं है अगर आपने ये यूनिट पूरी देख रहे हो तो, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है फैट। अगर हम फैट की बात करें तो फैटी एसिड्स में हमारे बेसिकली कार्बन होते हैं, हाइड्रोजन होता है और ऑक्सीजन होता है। और हमें मिलता कहाँ से, जैसे कि एनिमल से भी हमें मिलता है, ये प्लांट्स वेजिटेबल से भी मिलता है। अगर हम एनिमल की बात करें तो हमें फिश से मिलता है, घी बटर से मिलता है। और अगर वेजिटेबल में बात करें तो कॉटन सीड्स से, या फिर हम रेप सीड बोल दें, कोकोनट ऑयल, इन सब से ये हमें मिलता है। अब फैट का क्या काम होता है, पहला ये हमारी बॉडी को मेंटेन करता है, मेकअप करता है, बनाता है। मेकअप मतलब ये वाला नहीं, मेकअप मतलब बॉडी को बनाना, मेंटेन करना, हेल्दी बॉडी बनती है ना, हट्टे खट्टे बनते हो, ठीक है वो। साथ में हमारी जो है हमारे ऑर्गन्स को प्रोटेक्ट करता है, ठीक है। और हमारे जो विटामिन्स होते हैं जैसे ए, डी, ई और के, उनको एब्जॉर्ब करने में हेल्प करता है। उनकी एब्जॉर्प्शन के लिए हमें फैट की बहुत ज़रूरत होती है, ठीक है। और जो है ये हमारी बॉडी टिश्यूज़ को फर्मनेस, सॉफ्टनेस जो होती है, टिश्यू ईजीली देखो टिश्यू कॉन्ट्रैक्ट कर पाए, दर्द ना हो, ये सब चीज़ें भी हमें इसके थ्रू मिलती है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है अगर हमारे बॉडी में फैट है तो उससे कुछ प्रॉब्लम नहीं होती। देखो कुछ लिमिट में अमाउंट चाहिए होता है, बट अगर वो ज़्यादा हो जाता है, कम हो जाता है, प्रॉब्लम होती है। तो ध्यान से सुनो इससे क्या प्रॉब्लम्स होती है। पहला ओबेसिटी की प्रॉब्लम, स्किन डिजीज़ की problem, heart disease, heart attack वगैरह की प्रॉब्लम भी रहती है, साथ में कैंसर की प्रॉब्लम भी इसके थ्रू हो सकती है। रिकमेंडेशन बोला जाता है कि 20% से टोटल एनर्जी का 20% से ज़्यादा फैट हमें जो है नहीं कंटेन करना चाहिए डेली, जो भी हम ले रहे हैं उसमें। अगर हम आते हैं नेक्स्ट विटामिन, हमारा नेक्स्ट जो कंपोनेंट है इसमें जो है बेसिकली केमिकल सब्सटेंस वो थोड़े थोड़े अमाउंट में इसमें होते हैं सारे, और ये हमारी बॉडी को रेजिस्टेंस प्रोवाइड करता है, एनर्जी प्रोवाइड करता है। साथ में जो है हमारे कुछ इंपॉर्टेंट, वैसे तो थर्टीन विटामिन है पर मेन इंपॉर्टेंट हमारे चार विटामिन है, ए, डी, ई और के। के तो मेरे नाम से याद रख लेना खुशबू, और ए वगैरह आपका नाम हो तो याद कर लो। ए तो याद सबको रहता है, डी और ई और के, ठीक है। अब अगर हम बात करें विटामिन्स को कैटेगराइज किया गया है, ठीक है, विटामिन को कैटेगराइज किया गया है फैट सॉल्यूबल, और कुछ हमारे हो जाते हैं फैट सॉल्यूबल के बाद वाटर सॉल्यूबल, जो वाटर में मिक्स हो सकते हैं, वाटर में सॉल्यूबल हो सकते हैं, और कुछ हमारे फैट से सॉल्यूबल होते हैं, ठीक है। अभी मैंने पढ़ा था ना, ये जो हमारे सिंथेसाइज करता है या ऑक्सीडाइज करता है हमारे विटामिन्स को भी। तो फैट सॉल्यूबल में हमारा आ जाता है ए डी ई के, ए डी ई और के, विटामिन ए डी ई के, और इसमें हमारे आ जाते हैं बी वाले सारे, बी ग्रुप वाले, ठीक है ना, बी ग्रुप के, बी सी और सी ग्रुप के, विटामिन सी और अदर ग्रुप के। अब विटामिन का क्या काम होता है? पहला हमारे जो है स्पेशली ग्रोथ, स्केलेटल ग्रोथ में हेल्प करता है। विटामिन होगा तो हमारी हड्डियां मजबूत होती है ना, तो वही वाली बात है, हमारे स्केलेटल सिस्टम को ग्रोथ में हेल्प करता है, ठीक है। नॉर्मल हमारी विजन में हेल्प करता है, डाइजेशन बढ़ा देता है, ठीक है, तो ये सब करता है। अब कहाँ से मिलता है? मिलता है हमें हमारे जो है एग वगैरह से, बटर से मिल जाता है, चीज़ से मिल जाता है, मिल्क से, फिश से, इन सब से हमें ये मिलता है। अगर हम बात करें कि अगर हमारे पास विटामिन की कमी हो जाती है तो हमें अलग अलग प्रॉब्लम देखने को मिलती है। सबसे पहले हम डिफरेंट डिफरेंट विटामिन की बात करते हैं। हमारे विटामिन बी जो है, बी में भी अलग अलग पार्ट है, ठीक है। तो सबसे पहले हम बी वन की बात करें तो ये एक वाटर सॉल्यूबल होता है, ठीक है, बी वाले सारे वाटर, और अगर इसकी कमी होती है तो हमें बेरी बेरी का डिजीज होता है। विटामिन बी टू की बात करें तो अगर हमें इसकी कमी होती है, अच्छा इनके ना कुछ साइंटिफिक नेम है, देखो इससे हमारे वन मार्कर बनेंगे, ध्यान से सुनना। अगर मैं बोलूँ बी वन, बी वन का नाम होता है थायमिन, ठीक है, इससे बीमारी होती है बेरी बेरी, और ये एक फैट सॉल्यू, सॉरी वाटर सॉल्यूबल है। नेक्स्ट अगर हम बात करें vitamin B two, B two का मतलब नाम होता है राइबोफ्लेविन, ठीक है, ये एक येलो क्रिस्टलाइन सब्सटेंस होता है और जो है हमें ये बेसिकली फिश वगैरह से मिल जाता है। और नेक्स्ट आता है विटामिन बी सिक्स, इसका नाम है पाई, पायरिडॉक्साइन, ठीक है, और जो है ये हमारी मेटाबॉलिज्म में हेल्प करता है। देन बी ट्वेल्व, साइनोकोबालामाइन, साइनोकोबालामाइन जिसका साइंटिफिक नेम है, सारे आपको शो हो रहे होंगे। नेक्स्ट जो है नायासिन, जिसका नाम है निकोटिनिक एसिड, और फॉलिक एसिड हमारा नेक्स्ट। अगर हम विटामिन सी की बात करें तो ये हमारा एस्कॉर्बिक एसिड इसका नाम होता है, और विटामिन डी का नाम होता है हमारा एंटी रिकेटिक विटामिन, ठीक है। विटामिन डी तो पता है हमें धूप से मिल जाता है, विटामिन सी हमें फ्रूट से मिलता है, सिट्रस फ्रूट से ज़्यादा मिलता है, खट्टे जो फ्रूट्स होते हैं। और फिर हमारा आ जाता है विटामिन ए और विटामिन के, ठीक है, ई सॉरी ई विटामिन और फिर के, ठीक है। आपका ए का ई का जो है नाम नहीं लिखा हुआ है कोई साइंटिफिक, के का है कॉग्युलेशन विटामिन, ठीक है। तो ये सारे जो आपको नेम दिख रहे होंगे उसको आप कॉपी कर लीजिए। फिर आता है हमारा मिनरल। हमारी बॉडी में मिनरल्स की भी बहुत ज़रूरत होती है, तो जो हमारा सेवन परसेंट बॉडी वेट होता है वो हमारा मिनरल्स की वजह से होता है, ठीक है। सेवन परसेंट टोटल वेट का मिनरल्स ही हमारा कॉन्स्टिट्यूट कर रखा होता है मिनरल्स ने। और मिनरल्स का काम क्या होता है, अच्छा हमारी बॉडी में ट्वेंटी फोर मिनरल्स होते हैं, ठीक है ना। अब ये हमारी टीथ और बोन्स में हेल्प करता है, ठीक है, वो हमारे हार्ट की नॉर्मल रिदम में हेल्प करता है, ब्लड क्लोट्स को जो है उसकी फॉर्मेशन में हेल्प करता है, साथ में जो है डाइजेस्टिव सिक्रेशन में हेल्प करता है, जो डाइजेस्ट डाइजेस्टिव सिस्टम में सिक्रेशन होती है उसकी में हेल्प करता है, और ब्लड बॉडी के फ्लूइड्स में हेल्प करता है। तो ये सारे काम हमारे मिनरल्स करता है। फिर आते हैं हमारे कुछ और न्यूट्रिशनल चीज़ें हमारी बॉडी में, जैसे कैल्शियम, हाँ दांतों के लिए, फिर phosphorus and sodium and chloride. इतना डीप में इनको पढ़ने की नीड नहीं है, जितना बताया है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको पढ़ते उसको सुन सुन भी लिया एक बार को याद भी रहेगा, और वो चार्ट अगर रिवाइज कर लिया तो वन मार्कर तो सारे निकल ही जाएंगे इस चैप्टर से, ठीक है। उसके बाद आयरन की हमें ज़रूरत होती है, आयोडीन की ज़रूरत होती है, जिंक की हमें ज़रूरत होती है, सल्फर और मैग्नीशियम, ठीक है। जो जो पार्ट मैंने नाम बोले हैं सारे जो है आपको टेलीग्राम पे जरूर प्रोवाइड कर दूंगी, वहां से रीड करना चाहते हो तो कर लो। और अगर मेरी वीडियो को ढंग से सुन लिया है, अगर लिख भी लिया एक बार को सुनते सुनते ही, पक्का कह रही हूँ इसी से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ वाटर। वाटर की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा होती है, हमारी पूरी बॉडी जो है सेवेंटी फाइव परसेंट हमारा बॉडी पानी से ही बना है, मतलब पानी कहने का मतलब है बॉडी में पानी होना चाहिए, ठीक है। आ, हमारी बॉडी में सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है seventy five percent of the body consist of water. Water हमारा कंसिस्ट करती है हमारी बॉडी। काम क्या होता है, डाइजेशन अच्छा कर देता है, ठीक है। साथ में जो है हमारी बोन्स जो है ड्राई नहीं होती है, ठीक है। हमारी मिनरल वाटर सॉल्ट्स को सप्लाई करने में हेल्प करता है, ब्लड की सर्कुलेशन में हेल्प करता है और हमें एक्टिव बना देता है, ठीक है। उसके बाद करते हैं अगर हमारी जो है ब्लड, अगर हम जो है पानी अगर ढंग से नहीं पीते तो हमारी ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से नहीं होगी और हमारा जो मैकेनिज्म है बॉडी का वर्किंग है वो प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाएगी, ठीक है। अब आ जाते हैं बैलेंस डाइट। बैलेंस डाइट मतलब कुछ नहीं होता, मतलब यही होता है कि जब ये हमारे जो भी हमने कंपोनेंट्स पढ़े हैं, जब हम इनको प्रॉपर मात्रा में, मान लो कार्बोहाइड्रेट जितना चाहिए पाँच ग्राम दस ग्राम जो भी है वो लेते हैं, फिर प्रोटीन दो चार ग्राम ऐसे विटामिन, जब इनकी जितनी भी रिक्वायर्ड क्वांटिटी है उसको हम लेते हैं तो हमारा वो बन जाता है balance diet. Properly all nutrients balance way में होते हैं, ठीक है। Balance means simply that diet adequately meets your nutritional needs while not providing any nutrient in excess. कोई भी न्यूट्रिएंट एक्सेस में नहीं होना चाहिए, जितना चाहिए उतना हो तो वो हमारी बैलेंस डाइट होती है, ठीक है। डाइट जो कि अच्छी होती है बेसिकली उसमें हमारा amino acid, vitamin, minerals, fats, carbohydrates consist होना चाहिए, ठीक है। उससे हमारी बॉडी अच्छी रहती है। अब इंपॉर्टेंस क्या होती है बेसिकली पता है, हमारी बॉडी अच्छे से फंक्शन करेगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, हेल्दी रहेगी, डाइजेशन अच्छा होगा, वर्क प्रॉपरली कर पाएंगे, हेल्दी लाइफस्टाइल मेंटेन कर लेंगे, डिजीजेज नहीं होंगी, जल्दी थकेंगे नहीं, ये सारी चीज़ें हमें हेल्प मिलेगी, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं कि अगर हम बात करें कुछ कुछ पार्ट्स की, कैल्शियम क्या हेल्प करते हैं, तो कैल्शियम हमारी बोन्स को स्ट्रॉन्ग करते हैं, विटामिन सी हमारे इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है, आ, जो है अगर हम बात करें आयोडीन तो हमारी ब्रेन की डेवलपमेंट में हेल्प करता है। अगर हम बात करें जिंक की तो वो ग्रोथ और डेवलपमेंट में, छोटे बच्चों की ग्रोथ और डेवलपमेंट में हेल्प करता है जिंक, ठीक है। ये सब चीज़ें हमारे बॉडी को बहुत हेल्प करती है आगे बढ़ने में। अब हमारी डाइट को कौन से फैक्टर्स इफेक्ट करते हैं, जो हम डाइट ले रहे हैं उसको कौन से फैक्टर इफेक्ट करते हैं, तो नंबर वन आ जाता है हमारा एज। हमारी एज कैसी है, वो कितना, मतलब हमारा सेक्स क्या है, गर्ल है बॉय है, तो ये सब हमारी डाइट को इफेक्ट करते हैं, हम उसका अकॉर्डिंग डाइट लेते हैं। और हमारी बॉडी सरफेस एरिया कितना है, ये सब, ठीक है। उसके बाद हम कौन सी एक्टिविटी डे में परफॉर्म कर रहे हैं, नेक्स्ट ईटिंग हैबिट्स कैसी है, किस कैसे लोगों में बैठते हैं, सोशल कस्टम्स कैसे फॉलो करते हैं, क्लाइमेटिक फैक्टर कैसा मौसम है उस हिसाब पे भी हम अपनी डाइट को बनाते हैं। उसके बाद हमारा हेल्थ स्टेटस कैसा है, ग्रोथ कैसी है, साथ में साइकोलॉजिकल जो हमारा जो भी कंसिडरेशन हम किन किन चीज़ों को रखते हैं उन सी चीज़ों को फोकस करके हमारा हमारा डाइट पूरा बनता है, ठीक है। ईटिंग हेल्दी हमारी habits, eating healthy habits good होनी चाहिए हमारी। अब देखो क्या ईटिंग हैबिट्स होनी चाहिए, कौन सी हेल्दी हैबिट्स हमें मेंटेन करनी चाहिए। नंबर वन, जब भी खाना खा रहे हो तो च्यू प्रॉपरली, अच्छे से च्यू करना है। नंबर टू जो है अंडर ईटिंग नहीं करनी, बहुत ज़्यादा कम या बहुत ज़्यादा ओवर नहीं खा लेना है, ठीक है। लिक्विड और मिल्क को स्लोली स्लोली पीना है, यार एकदम से नहीं, ठीक है, स्लोली पीना है। हैंड वॉश करने हैं before and after, good eating habit है। लेस फ्राइड खाना जो है, ज़्यादा गर्म खाना बिल्कुल नहीं खाना चाहिए, एकदम कम बिल्कुल पका हुआ भी नहीं खाना चाहिए, ज़्यादा पका हुआ भी नहीं खाना चाहिए, ठीक है। हमें माउथ को क्लीन करना है आफ्टर एवरी ईट, जो भी हम खा रहे हैं उसके बाद भी, ठीक है। वेजिटेबल्स वगैरह को वॉश करना है, ठीक है। एक्सेस मेडिसिन वगैरह नहीं लेनी है, एक्सेस मील हमें नहीं लेना है, ठीक है ना। और साथ में जो भी हमारा मील है, और छोटे बच्चों को चार से पाँच मील की नीड होती है तो उन्हें वो प्रोवाइड करना चाहिए, और जो है किसी भी अमाउंट को ज़्यादा कम नहीं लेना है। ये सब चीज़ें करते हैं तो हमारी ये गुड ईटिंग हैबिट्स में आ जाती हैं।
ठीक है, फिर हमारा आ जाता है एक क्वेश्चन, एक और टॉपिक इसी में, medical attention needs in case of any accident. कोई भी अगर एक्सीडेंट होता है उस केस में क्या मेडिकल अटेंशन हमें देनी पड़ेगी, क्या नीड्स रहती है वो सब। तो इसमें हम अगर बात करें तो प्रिकॉशनरी मेजर्स पहले से ही लेने चाहिए, फर्स्ट एड होना चाहिए, एक सर्टिफाइड डॉक्टर्स प्रेजेंट होना चाहिए, प्रैक्टिशनर होना चाहिए, मेडिकल हिस्ट्री जो है हर चाइल्ड की हमारे पास होनी चाहिए जिससे हम उसको ट्रीट कर पाए तुरंत। क्या पता किसी बच्चे को प्रॉब्लम हो और हमारे पास मेडिकल हिस्ट्री ना हो तो उससे प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। और साथ में हमें इतना एजुकेशन होनी चाहिए कि हम उस टाइम पे फर्स्ट एड को प्रॉपरली यूज़ कर सकें। इमरजेंसी के केस में हमारे पास वो सारी फैसिलिटीज़ अवेलेबल होनी चाहिए जो कि हमें हेल्प करे बच्चे को अगर कोई प्रॉब्लम है तो उसे फेस करने में, ओवरकम करने में, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों को, मेडिकल इमरजेंसी होती है तो उसके लिए मेडिकल हेल्प प्रोवाइड होनी चाहिए, स्कूल में होनी चाहिए, स्कूल में या घर में या जहाँ पर भी है। तो ये सब चीज़ें करके हमारा जो प्रॉपर है फूड न्यूट्रिशन और साथ में हमारा फर्स्ट एड जैसा टॉपिक जो है ये कंप्लीट हो गया। का लास्ट टॉपिक है, बस अब थक गए होगे बट स्टिल देखते जाओ। आई होप इतना भी ख़राब नहीं हो, और इस बार मेरी स्पीड भी बहुत स्लो स्लो है, इसलिए देखो अब वीडियो लेंथी हो गई, टाइम ज़्यादा तो, तो मैंने बना दी है, आपको आई होप बहुत सही से समझ आ रहा होगा। कोई भी डाउट है, कैसा भी डाउट है, इंस्टाग्राम है ही, कमेंट है ही, टेलीग्राम है, वहाँ पे कर सकते हो। सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल ही जाता है, पूरी प्लेलिस्ट है, देखना, आराम से प्रिपेयर करो, चिल रह के एकदम मस्त पढ़ते जाओ बस, ठीक है। अब आ जाओ माल न्यूट्रिशन। माल न्यूट्रिशन का मतलब होता है लैक ऑफ न्यूट्रिटिव डाइट, ऐसा भोजन, ऐसा मील जिसमें न्यूट्रिशन की कमी है, जो न्यूट्रिशन एक्चुअली बॉडी को चाहिए वो मिल ही नहीं रहा, तो ये होता है माल न्यूट्रिशन, ठीक है। अब माल न्यूट्रिशन को चार कैटेगरी में बांट दिया। अंडर न्यूट्रिशन मतलब कि सफिशिएंट अमाउंट का न्यूट्रिशन ना मिलना। सेकंड आ जाता है ओवर न्यूट्रिशन, और न्यूट्रिशन को कुछ ज़्यादा ही खा लिया। नंबर थ्री आ जाता है इम्बैलेंस, ठीक है, एक फूड खा लिया, किसी में वो वाला न्यूट्रिशन था ही नहीं, वो न्यूट्रिशन की कमी हो गई, दूसरा ज़्यादा हो गया, ऐसे करके हो जाता है। स्पेसिफिक डेफिशिएंसी, किसी पर्टिकुलर न्यूट्रिएंट की कमी की वजह से जो डेफिशिएंसी होती है, जो कमी होती है, जो बीमारी हो जाती है, वो हमारा स्पेसिफिक डेफिशिएंसी होती है, ठीक है। अब आ जाते हैं काल माल न्यूट्रिशन के जो हमारे कॉजेज़ है, क्या कारण क्या है। नंबर वन पॉवर्टी, गरीब है तो खाना ही नहीं है, कैसे खाएंगे, तो पॉवर्टी की वजह से हो सकता है। नॉलेज ही नहीं है कि क्या खाना चाहिए क्या नहीं, तो lack of knowledge. Adulterated food, आजकल आपको पता ही है फूड में जो मिलना, हार्मफुल चीप मटेरियल जो मिलाते हैं, वो जो मिक्सअप करके देते हैं, अडल्ट्रेटेड फूड की वजह से भी प्रॉब्लम होती है। साथ में जो है फूड हैबिट्स अच्छी नहीं है लोगों की, रिलीजन वगैरह भी इफ़ेक्ट करता है इन सब चीज़ों पे, ठीक है। और साथ में हमारे जो है हम जो ईटिंग हैबिट्स हमारी गलत गलत फॉलो कर रहे होते हैं, अड़ंग बड़ंग कुछ भी खा रहे होते हैं, वो भी गलत चलता है, ठीक है। कुकिंग प्रैक्टिसेस अच्छी नहीं है, ढंग से खाना बना ही नहीं रहे हैं, कुक ही नहीं हो रहा, फिर प्रॉब्लम होती है, ठीक है। और साथ में कॉस्टली फूड होता है, इस वजह से भी शायद हमें प्रॉब्लम हो सकती है। और जो है खाने को खाने में बहुत ज़्यादा टाइम ले रहे हैं, बहुत जल्दी खा जा रहे हैं, चबा भी नहीं रहे हैं, इससे भी प्रॉब्लम हो सकती है माल न्यूट्रिशन की। और फूड की प्रोडक्शन पे भी, फूड की प्रोडक्शन किस तरह से है, ये सब जो है हमारा माल न्यूट्रिशन का कॉजेज है। अगर हम बात करें क्या इम्पैक्ट क्या होता है, क्या सीधा सीधा इम्पैक्ट हमारे ऊपर पड़ता है माल न्यूट्रिशन का, तो पहला मसल वेस्ट हो जाता है हमारा, कमी है ना भाई खाने की, या तो हमारे फ्रैक्चर्स बढ़ जाते हैं क्योंकि हमारी बॉडी में तो ताकत ही नहीं है, मैंने ऐसे किया हाथ लगा फ्रैक्चर आ गया, प्रॉब्लम हो गई, ठीक है। हॉस्पिटल एडमिशन के केसेस बढ़ जाते हैं हमारे, कंफ्यूजन रहती है, इन्फेक्शन होने का डर होता है, साथ में फॉल्स के मतलब जो भी है हमारी मोबिलिटी, जो हमारी मूवमेंट की जो भी हमारी ताकत है वो कम हो जाती है, लो मूड रहता है, लेस वेट हो जाता है और साथ में एनर्जी लो रहती है। तो ये सब बिकॉज ऑफ माल न्यूट्रिशन होता है, ये इम्पैक्ट है एक्चुअली में, ठीक है। उसके बाद माल न्यूट्रिशन अगर है तो क्या क्या दिखेगा, क्या सिम्टम्स आपको देखने को मिलेंगे। वेट लूज होता चला जाएगा, साथ में जो है मसल्स लूज हो जाएगी, ढीली ढाली मसल्स हो जाएगी बिल्कुल, ठीक है। आपका जो कॉम्प्लेक्शन है वो बिल्कुल पीला पीला सा पेल हो, होता चला जाएगा। पर्सन बहुत जल्दी थक जाएगा। पढ़ाया अभी तो मैं एक घंटे से कॉन्टिन्यूसली पढ़ा रही हूँ, मेरे अंदर थकान नहीं आई, बट स्टिल अगर कुछ लोगों को पढ़ते हुए आ गई तो मतलब कि देख लो भाई खाना वाना ढंग से खा लो, ठीक है। उसके बाद आ जाता है पर्सन, पर्सन जो है उसको हेडेक वगैरह फील होगा, साथ में वो रेस्टलेस, हाँ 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 थक गया, ऐसे काम हो जाएगा उसके साथ, टेंशन की स्टेट शुरू हो जाएगी, साथ में कंसंट्रेशन नहीं रहेगा और आईज टीथ वगैरह स्ट्रॉन्ग नहीं रहेंगे और प्रॉपरली स्लीप भी नहीं कर पाएगा। तो इस ये सब चीज़ों की वजह से ये सब कॉजेज़ दिखेंगे अगर माल न्यूट्रिशन की प्रॉब्लम है तो। अब माल न्यूट्रिशन को ठीक कैसे कर सकते हैं? प्रॉपर डाइट लेके, मिड डे मील्स लेके, बैलेंस डाइट लेके, टेस्टी फूड बना के, पंचुअलिटी रख के, रेगुलरिटी रख के, ठीक है, हेल्थ चेकअप लेके, एक्सरसाइज करके, वेल कुक्ड फूड खा के, साथ में पर्सनल हेल्थ और हाइजीन का फोकस करके और एक बैलेंस लाइफ बनाकर हम जो है अपने माल न्यूट्रिशन को ओवरकम कर सकते हैं। अगर हम एक और चीज़ बात करें न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी, मतलब कि किसी न्यूट्रिशन की कमी की वजह से जो हमें डेफिशिएंसी होती है, तो ये पूरा चार्ट देख लो, लाइक विटामिन ए से कौन सी कमी होती है, विटामिन बी से कौन सी मतलब बीमारी होती है, जैसे बेरी बेरी, नाइट ब्लाइंडनेस, ठीक है ना, स्कर्वी, ये सारी हमारी प्रॉब्लम होती है। तो ये सब जो है हमारी इन्हीं डिजीजेज़ की वजह से होती है, ठीक है। अब कुछ डिजीजेज है पर्टिकुलर जो माल न्यूट्रिशन की वजह से होते हैं। तो सबसे पहला हमारा आ जाता है, अगर हम बात करें क्वाशियोरकोर। क्वाशियोरकोर में क्या होता है, हमारी बॉडी बिल्कुल जो हमारा पेट है ना, नॉर्मल जैसा पेट है वो ऐसे करके एक बॉल जैसा पेट बन जाता है, क्वाशियोरकोर की बीमारी होती है, ठीक है। हमारी मसल्स चली जाती है, कुछ कहीं पे तो स्वॉलन मसल हो जाएगी और किसी पार्ट में बिल्कुल हड्डल से बन जाएंगे, ठीक है ना, तो हेल्थ प्रॉब्लम होगी, ठीक है। और साथ में जो है मेंटल प्रॉब्लम रहेगी, हेयर्स में चेंज होने लग जाएगा, ये सारी प्रॉब्लम रहती है। एक होता है हमारा मैरेस्मस। मैरेस्मस में क्या होता है, हमारा हेयर फॉल होना शुरू हो जाता है, हमारी स्किन रिंकल्ड हो जाती है, मतलब झुर्रियाँ पड़नी शुरू हो जाती है, हम जो है अच्छे से काम नहीं कर पाते हैं, सीवियर मसल गेन होता है हमारा, मसल वेस्ट भी, मसल वेस्ट होना शुरू हो जाता है बहुत ज़्यादा, ठीक है ना, एकदम सिकुड़ी सी बॉडी हो जाती है। क्वाशियोरकोर में तो एक जगह मसल गेन एक जगह चला जाता है और मैरास्मस में बिल्कुल बच्चा कुपोषण जैसा लगता है एकदम, मसल्स लूज होती चली जाती है, ठीक है। और लास्ट में ये वही मैंने जो बताया जो भी कमी होती है वो, तो ये हो गया हमारा पूरी की पूरी यूनिट नंबर वन कंप्लीट। यूनिट वन में पांच चैप्टर थे मेरी बुक के अकॉर्डिंग, पांचों चैप्टर कंप्लीट हो गए हैं, सारी चीज़ें हमारी फिनिश हो चुकी हैं। ये हो गई हमारी यूनिट नंबर वन कंप्लीट, सारे टॉपिक्स कंप्लीट हो गए। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अभी तक की आपके लिए जो मेहनत मैं कर सकती थी बहुत अच्छे से इसमें मेहनत करी है, आपको सारा टॉपिक आराम आराम से समझाया है। वीडियो अच्छी लगी है, मेरी मेहनत अच्छी लग रही है तो इसे लाइक तो बनता ही है, और साथ में कमेंट अपना अच्छा सा वैल्यूएबल फीडबैक कमेंट बनता है, और सब्सक्राइब तो बनता ही है। अगर नहीं करा हुआ है अभी तक, वीडियो देख के चले जाते हो तो अब की बार सब्सक्राइब करे बिना मत जाना। और टेलीग्राम को फॉलो कर लो और जो है इंस्टाग्राम को फॉलो कर लो, वहाँ पे सारी डिटेल्स आपको मिलती रहती है। और जो है साथ में दोस्तों को शेयर ज़रूर कर देना, क्योंकि देखो एक वीडियो बनाती हूँ, अब आप जो है उसको अच्छे से पसंद भी नहीं कर रहे हो तो फ़ायदा नहीं है ना। तो अच्छे से देखो, दोस्तों में भी शेयर करो और सपोर्ट करते रहो। Thanks for watching the video. जय हिंद, वंदे मातरम।